हालो फ्रेंद्स वेलकम तो मारे यूट्यूब चैनल वेवियो तो फ्रेंद्स आज की इस वीडियो में आपको यूट्यूब के वाइटी श्टूडियो अप्लिकेशन के कुछ ऐसी इंपॉर्टन सेटिंग के बारे में बताने वालों जिसके तो आप बहुत आसानी से अपने वाइटी श्टूडियो अप्लिकेशन को गूगल कूर्म अपर्प्रावजर में open कर सकते तो फ्रेंद्स ये solution साथ किसी यूट्वर ने आपको वीडियो में हूँ तो आप वीडियो को सबसे पहले मिले तो आपके लिए मैं इसी तरह की नौलिजफुल और हेल्फुल वीडियो लाता रहता हूँ तो आप सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ आप अपने गुंगल ब्राॉजर को ओपेन करेंगेगे इसकी सर्च बा। में आप टाइप करेंगे वाइटी इस्टूडियो कि वाइटी इस्टूडियो टाइप करने के बाद आप इसको सर्च करेंगे कि सर्च करने के बाद इसकी जो पहली विबसाइट है यही इसकी आफिसेल विबसाइट है इस पी आप क्लिक करेंगे तो जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो यह डायरेक्ट अपने एप्लिकेशन में रिडायक्ट हो जाता है तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में आपको इसी का सिल्योशन लेके आया हूँ जो की 100% वर्क करेगा तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल में सेटिंग के आपसन को क्लिक करेंगे सेटिंग के आपसन पर क्लिक करने के बाद आप नीचे साड़ी स्क्रॉल करेंगे और नीचे आपको यहां पर मोड सेटिंग का आपसन सो हो रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद second number पर आपको application का option वह रहा है, इस पर आप click कर देंगे, इस पर आप जैसे click करेंगे, तो next पर जैसा open होगा, इसके बाद आपको second number पर all का option वह रहा है, इस पर आप click करेंगे, आप्लिक करेंगे तो आपके मोबाल पर जितने भी अपलिकैसन है थोड़ी देर लोडिंग में आपको सो करने लगेंगे इसके बाद आपको अपने ब्राउदर को सर्च करना थो आपको अपने ल हम इसके ऐससे करना है इस पे क्लिक करने के बाद नीचे साइट आपको open by default का options हो रहा है इस पे आप क्लिक करेंगे इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो next page ऐसा open होगा इसके बाद नीचे साइट clear default का options हो रहा है इस पे आप क्लिक कर देंगे जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके Chrome browser में set as default की setting set हो जाएगी इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ दुबारा से सर्च करके तो सबसे पहले आप Chrome browser में जाएंगे और इसके search बार में आप type करेंगे yt studio सर्च करेंगे इसकी पहली website है इसकी official website है इस पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर देखने को मिल जाए कि आप कि इस browser पर open करना चाहते हैं तो आपको Chrome browser पर open करना है तो Chrome browser के icon पर आप क्लिक कर देंगे जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो वाइटी studio का application है यह Google Chrome browser में open हो जाएगा तो फ्रेंट इस तरह से आप अपने Google Chrome browser में वाइटी studio application को open कर सकते हैं तो फ्रेंट अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करिए subscribe करिए और नीचे देगे बिल आइकन पर प्रिस करिए धन्यवाद